हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 5.4 का Question number 9। तो Question number 9 क्या कहता है, find the angle measure between the hands of the clock in each figure. यहाँ पे हमारे ये तीन फिगर दे रखे हैं और इसमें दो दो हैंड्स दे रखे हैं, जिसको हम अपनी लैंग्वेज में सुई भी बोलते हैं। और हमसे पूछा है कि ये जो एंगल्स होंगे वो कितने डिग्री के होंगे। तो यहाँ पे घड़ी में हम एंगल्स आसानी से फाइंड आउट करना पहले भी सीख चुके हैं, उसी का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, अगर ये हैंड जो है वो 12 से चलती है और चलते चलते फिर 12 पे ही आ जाती है, तो इसने कितने स्टेप्स चले, 12 से 1 पे गया 1 स्टेप, 1 से 2 पे गया 2 स्टेप, इस तरह से इसने 12 स्टेप्स चले। और यहाँ पे जब यहीं से चला और यहीं पे अगर ये हैंड पहुँच गई तो इसने कितना एंगल बना लिया, 360 डिग्री का। तो यहाँ पे 12 स्टेप्स जो हैं वो हमारा किसके इक्वल आ जाता है, 360 डिग्री। तो यहाँ पे अगर हम एक स्टेप की बात करें तो एक step is equals to 360 degree upon 12, ये हमारा आ जाएगा 30 डिग्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम 12 से 1 पे जाएं तो यहाँ पे जो बीच में एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, 30 डिग्री का बनेगा। तो 1 step is equals to 30 degree. तो यहाँ पे हम स्टेप्स काउंट तो यहाँ पे हम स्टेप्स काउंट कर लेते हैं। देखो यहाँ पे ये 9 पे है, 9 से 10 पे 1 स्टेप, 10 से 11 पे 2 स्टेप, 11 से 12 पे 3 स्टेप। तो ये 3 स्टेप्स हो गए। 1 step is equals to 30, दोनों तरफ 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 3 step is equals to 30 into 3, और ये हमारा क्या आ जाएगा, 90 डिग्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एंगल हमारा क्या होगा, 90 डिग्री का। और यहाँ पे ये हमारा टाइम क्या हो रखा है, 1 पी एम, यानी कि इसकी ये जो आवर वाली हैंड है ये 1 पे है और ये मिनट वाली हैंड जो है वो 12 पे है। और यहाँ पे कितना स्टेप है, 12 से 1, यानी एक ही स्टेप है। और 1 स्टेप is equals to कितना है, 30 डिग्री। तो यहाँ पे ये जो एंगल होगा वो हमारा क्या होगा, 30 डिग्री का होगा। इसी तरह से अगर हम तीसरी वाली घड़ी देखें तो इसमें क्या बज रहा है टाइम, 6 पी एम। तो यहाँ पे ये जो आवर वाली हैंड है वो हमारी 6 पे है और मिनट वाली हैंड जो है वो 12 पे है। अब यहाँ पे हम स्टेप काउंट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो 12 से 1 पे गया 1 step, 2 step, 3 step, 4 step, 5 step, 6 steps. तो यहाँ पे ये 6 स्टेप्स हैं बीच में। तो 1 step is equals to 30 degree होता है, तो 6 स्टेप्स इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारा, 30 इंटू 6, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारा, 6 थ्री ज़ा 18। तो यहाँ पे 18 लिखेंगे और 0 को ऐसे ही लिख देंगे। तो ये जो एंगल होगा वो हमारा क्या होगा, 180 डिग्री का। तो यहाँ पे हमने सारे एंगल मेजर कर लिए, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।